Hello friends, welcome to target in goal. तो फ्रेंड्स, हम पढ़ने वाले हैं वो पहली किताब जो कि किसी भी कंपटीटर के लिए प्रथम किताब होती है। तो देखिए, ये जो लूसेंट है, आप जानते हैं कि इसमें बहुत कंटेंट है और ये याद नहीं होता है, लोगों का सिलेक्शन हो जाता है, लेकिन फिर भी ये जो किताब है वो पूरी चुकती नहीं है, क्योंकि इसमें इतना ज़्यादा कंटेंट है कि उसे आप बार बार पढ़ेंगे, बार बार पढ़ेंगे तभी वो आपको याद होगा। क्यों? क्योंकि ये इसमें से पूरी सारी चीज़ें समराइज़ हैं। तो हम अभी इसमें से पढ़ने वाले हैं साइंस, जिसमें से सबसे हम पहले पढ़ेंगे फिजिक्स, भौतिक विज्ञान, और इसके साथ साथ हमने जियोग्राफी है या फिर हिस्ट्री है, सारे पोर्शन को इसी प्रकार से ऑडियो फॉर्म में पर, आपको प्रोवाइड कर दिया है, तो वो भी आप इसी चैनल में देख सकते हैं। तो चलिए, आज का अपना जो पहला ही टॉपिक रहेगा वो साइंस का रहेगा, जिसमें से हम पढ़ेंगे भौतिक विज्ञान। तो भौतिकी प्राकृतिक विज्ञान की वह शाखा है जिसमें द्रव्य यानी कि मैटर तथा ऊर्जा यानी कि एनर्जी और इसकी परस्पर क्रियाओं का अध्ययन होता है। भौतिकी प्राकृतिक जगत का मूल विज्ञान है, क्योंकि विज्ञान की अन्य शाखाओं का विकास इसी भौतिकी के माध्यम से हुआ है। अगला अपना टॉपिक है मात्रक। मात्रक क्या होते हैं? मात्रक यानी कि यूनिट किसी राशि के मापन के निर्देश मानक को मात्रक कहते हैं। मात्रक दो प्रकार के हो सकते हैं। पहला है मूल मात्रक यानी कि फंडामेंटल यूनिट, और दूसरा है व्युत्पन्न मात्रक यानी कि डेराइव्ड यूनिट। डेराइव्ड का मतलब होता है कि किसी दूसरे के माध्यम से या दूसरे से उस चीज़ को निकाल लेना। तो एक्चुअली क्या है कि जो अपने डेराइव्ड यूनिट्स हैं यानी कि व्युत्पन्न मात्रक हैं, वो मूल मात्रकों से ही निकाले गए होते हैं, इसलिए इनको डेराइव्ड यूनिट कहते हैं। जो मूल मात्रक हैं इनकी संख्या सात है। तो एसआई पद्धति में मूल मात्रक सात जो हैं वो इस प्रकार से हैं। पहला है अपना लंबाई, ये देखिए भौतिक राशि क्या लंबाई, और इसका एसआई मूल मात्रक यानी कि भौतिक राशि देखेंगे, फिर मात्रक देखेंगे, फिर इसका संकेत देखेंगे। तो भौतिक जो राशि है वो क्या है लंबाई, इसका मात्रक मीटर, संकेत एम, स्मॉल एम। भौतिक राशि द्रव्यमान, मात्रक इसका किलोग्राम और संकेत इसका केजी। तीसरा भौतिक राशि है समय, इसका मात्रक सेकंड और इसका संकेत है एस। भौतिक राशि ताप, मात्रक है इसका केल्विन और ये कैपिटल के इसका संकेत है। विद्युत धारा, मात्रक एम्पियर, संकेत कैपिटल ए। ज्योति तीव्रता, इसका मात्र मूल मात्रक है कैंडेला और संकेत है सीडी। पदार्थ का परिमाण, इसका जो मात्रक है वो है मोल और संकेत है इसका मोल यानी एम ओ एल।
एसआई के संपूरक मूल मात्रक, अभी हमने मूल मात्रक देखे, लेकिन एसआई पद्धति में संपूरक मूल मात्रक हैं वो दो हैं। कौन सा? एक समतल कोण, और इसका जो मात्रक है वो रेडियन है और R A D, R A D इसका संकेत है। एक दूसरा है घन कोण जो स्टेरेडियन मात्रक के नाम से जाना जाएगा और इसका जो संकेत होगा वो होगा एस आर। एसआई के कुछ पुराने मात्रक और नए मात्रक। देखिए एसआई में कुछ पुराने मात्रकों की बात की गई थी, मतलब पुराने मात्रक जो थे उनको बदल दिया गया, नया बनाया गया। तो क्या, जैसे ताप है तो ताप को पहले हम डिग्री सेंटीग्रेड में नापते थे। किसमें? डिग्री सेंटीग्रेड में नापते थे। ये पुराना था डिग्री सेंटीग्रेड, लेकिन अब इसको कहते हैं डिग्री सेल्सियस, और मात्रक यही रहता है डिग्री और ये सेल्सियस। आवृत्ति है तो आवृत्ति पहले कंपन प्रति सेकंड यानी सीपीएस, कंपन प्रति सेकंड में मापी जाती थी, लेकिन अब आवृत्ति को हम हर्ट्ज में नापते हैं और हर्ट्ज को जो संकेत है वो क्या है, एच जेड। ज्योति तीव्रता, इसको पहले कहते थे कैंडल शक्ति यानी कि सीपी, कैंडल शक्ति। अब जो नया नाम है इसका है कैंडेला यानी कि सीडी, ठीक है। वे सभी मात्रक जो मूल मात्रकों की सहायता से व्यक्त किए जाते हैं व्युत्पन्न मात्रक कहते हैं, डेराइव्ड यूनिट कहते हैं, मतलब मूल मात्रकों की सहायता से वो डेराइव्ड किए गए हैं, निकाले गए हैं। बहुत लंबी दूरियों को मापने के लिए प्रकाश वर्ष का प्रयोग करते हैं। अभी जब भूगोल हम पढ़ रहे थे तो भूगोल में ये प्रकाश वर्ष आया था। तो प्रकाश वर्ष क्या है कि दूरी की मतलब मात्रक है, दूरी का मात्रक है, और जब बहुत ज़्यादा दूरियों को मतलब बड़ी दूरी को नापना होता है तो वहाँ पर हम प्रकाश वर्ष का यूज करते हैं। और प्रकाश वर्ष एक्चुअली होता क्या है? प्रकाश वर्ष प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई जो दूरी है वही प्रकाश वर्ष कहलाता है। और प्रकाश वर्ष को अगर हम मीटर के हिसाब से नापें तो ये होता है नौ दशमलव चार छः गुणे दस की घाते पंद्रह मीटर। तो नौ दशमलव चार छः गुणे दस की घाते पंद्रह मीटर बराबर एक प्रकाश वर्ष। दूरी मापने की सबसे बड़ी जो इकाई है वो है पारसेक, और जो पारसेक होता है वो एक पारसेक बराबर होता है तीन दशमलव दो छः प्रकाश वर्ष, या फिर अगर इसको मीटर में मापें तो three point zero eight into ten to the power sixteen, मतलब तीन दशमलव जीरो आठ गुणे दस की घाते सोलह मीटर इसकी माप होगी किसकी, एक पारसेक की। बल का सीजीएस पद्धति में मात्रक डाइन है एवं एसआई पद्धति मात्रक क्या है इसका, न्यूटन है। तो बल का सीजीएस पद्धति, सीजीएस पद्धति में अगर देखेंगे सेंटीमीटर ग्राम सेकेंड पद्धति इसको कहेंगे सीजीएस। एक होता है एमकेएस पद्धति, एमकेएस पद्धति और एक है ये सीजीएस पद्धति। तो ये जो सीजीएस पद्धति है, सीजीएस पद्धति में बल का मात्रक क्या है, डाइन है, और एसआई मात्रक इसका क्या है, न्यूटन है। और एक न्यूटन बराबर क्या होता है, दस की घाते पांच डाइन। कार का सीजीएस पद्धति में मात्रक क्या है, अर्ग है, और एसआई मात्रक इसका जूल है। कार का मात्रक सीजीएस पद्धति में क्या, अर्ग, और एसआई पद्धति में जूल होता है। एक जूल बराबर कितना होता है, दस की घाते सात अर्ग। ये सीधे सीधे प्रश्न पूछे जाते हैं कि एक जूल बराबर होगा, और फिर इसमें दे दिया जाएगा कि दस की घाते पाँच अर्ग, दस की घाते छः अर्ग, दस की घाते सात अर्ग, दस की घाते आठ अर्ग। तो एक जूल बराबर कितना, दस की घाते सात अर्ग होता है। दस की विभिन्न घातों के प्रतीक भौतिकी में बहुत छोटी और बहुत बड़ी राशियों को मापने के लिए दस की घातों के रूप में व्यक्त किया जाता है। दस की कुछ घात और संकेत इस प्रकार से हैं, यहाँ पर हम इनको देख सकते हैं। देखिए, अगर दस की घातें एक किसी में लगाई जाए तो इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं डेका। दस की घातें एक मतलब डेका। अगर दस की घातें दो लगा दिया जाए तो इसको कहेंगे हेक्टो। दस की घातें तीन किलो, दस की घातें छः मेगा, दस की घातें नौ गीगा, दस की घातें बारह टेरा कहेंगे, और दस की घातें पंद्रह को पेटा, और दस की घातें अठारह को क्या कहेंगे, एक्सा कहेंगे। इसको आप सीधे सीधे याद कर सकते हैं, deca hecto kilo mega giga tera peta exa. कैसे, deca hecto kilo mega giga tera peta exa. तो इस प्रकार से ये इनकी दस की पावर में इनके माप होंगे। अब यहाँ पर अगर हम बहुत छोटी अगर दूरियों को मापना चाहें तो भी यहाँ पर माप सकते हैं। जैसे देखिए, अगर 10 की पावर माइनस एक अगर लिखते हैं तो इसे कहेंगे डेसी, 10 की पावर माइनस दो को कहेंगे सेंटी, 10 की पावर माइनस थ्री को कहेंगे मिली, 10 की पावर छः माइनस छः को क्या कहेंगे माइक्रो, 10 की घाते माइनस नौ है यदि तो नैनो कहेंगे, 10 की घाते माइनस बारह को पीको, और 10 की घाते माइनस पंद्रह फेमटो, और 10 की घाते माइनस अट्ठारह यहाँ पर एटो कहलाएगी। तो इस प्रकार से deci centi milli micro nano pico femto atto, तो इस प्रकार से ये माइनस की इनकी घातें होंगी। यहाँ पर अब देखते हैं हम गति। तो सबसे पहले देखते हैं अदिश राशियां। अदिश राशि अदिश, अदिश जिसमें दिशा ना हो उसे अदिश कहेंगे। इसको स्केलर क्वांटिटी भी कहते हैं। तो वैसी भौतिक राशि जिनमें केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं होती, उसे अदिश राशि कहा जाता है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि ऐसी राशियां जिनको व्यक्त करने के लिए केवल परिमाण की आवश्यकता होती है, दिशा की आवश्यकता नहीं होती है, उसे हम अदिश राशि कहेंगे। अदिश राशि में जैसे मान लीजिए द्रव्यमान, तो आप द्रव्यमान अगर है कोई तो उसमें ऐसा नहीं कहेंगे कि इस दिशा में द्रव्यमान। चाल अगर है तो चाल को ये नहीं कहेंगे कि इस दिशा में चाल। इसी प्रकार से आयतन को नहीं कहेंगे आप। इसी प्रकार से कार्य, समय, ऊर्जा। तो द्रव्यमान, चाल, आयतन, कार्य, समय और ऊर्जा, ये अदिश राशियां हैं। इन्हें व्यक्त करने के लिए दिशा की आवश्यकता नहीं होती है, केवल परिमाण से काम चल जाता है। नोट, विद्युत धारा यानी करंट, ताप टेम्परेचर, दाब यानी प्रेशर, ये सभी अदिश राशियां हैं। जैसे ताप है तो आप ताप कह देंगे कि इतने केल्विन, लेकिन ये नहीं कहेंगे इतने केल्विन ऊपर को या इतने केल्विन नीचे को, इत, इतने केल्विन इतने कोण पे, ऐसा नहीं कहेंगे आप ताप के लिए। इसलिए ये सारी क्या हैं, अदिश हैं। वहीं पर दूसरा अपना होता है सदिश राशियां। तो सदिश राशियां सदिश, दिशा के साथ हों जो, मतलब वैसी भौतिक राशियां जिनमें परिमाण के साथ साथ दिशा भी रहती है और जो योग के निश्चित नियमों के अनुसार जोड़ी जाती हैं, उन्हें हम सदिश राशियां कहते हैं। सदिश राशियां मतलब वो राशियां जिन्हें व्यक्त करने के लिए परिमाण के साथ साथ दिशा की भी आवश्यकता होती है, उन्हें हम सदिश राशियां कहते हैं। और सदिश राशियों में जैसे अपना क्या है, वेग है, विस्थापन है, बल है, त्वरण है, तो ये सारी क्या है, सदिश राशियां हैं। दूरी, डिस्टेंस, दूरी क्या है, किसी दिए गए समय अंतराल में वस्तु द्वारा तय किए गए मार्ग की लंबाई को दूरी कहते हैं और यह एक सदिश राशि है। यह सदैव पॉजिटिव होती है, सदैव धनात्मक होती है दूरी जो होती है। विस्थापन क्या है, डिस्प्लेसमेंट, एक निश्चित दिशा में, देखिए इसने कहा क्या, एक निश्चित दिशा में दो बिंदुओं के बीच की लंबवत न्यूनतम दूरी को विस्थापन कहते हैं। यह सदिश राशि है क्योंकि ये निश्चित दिशा की वैसे भी बात कर रहा है। तो विस्थापन क्या है, एक निश्चित दिशा में दो बिंदुओं के बीच की न्यूनतम जो दूरी होगी उसे हम विस्थापन कहेंगे और ये सदिश राशि है। इसका जो एसआई मात्रक है वो क्या है, मीटर है। चाल, स्पीड, <clears throat> किसी वस्तु द्वारा प्रति सेकेंड तय की गई दूरी को चाल कहते हैं, अर्थात चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय, मतलब कि किसी निश्चित समय में तय की गई दूरी। और ये क्या है, एक अदिश है, ठीक है। चाल कैसी है, अदिश है, और इसका जो मात्रक है वो क्या है, मीटर प्रति सेकेंड। अब देखिए मीटर प्रति सेकेंड कैसे बना, ये दूरी है तो दूरी को हम क्या में नापेंगे, मीटर में, और बटा ये समय क्या है, सेकेंड में नापेंगे। तो इसलिए इसका जो यहाँ पर मात्रक हमें मिलेगा वो कैसा मिल जाएगा, मीटर प्रति सेकेंड मिल जाएगा। और हमने वहां पर देखा था क्या कि एक तो मूल मात्रक देखे थे और दूसरे देखे थे व्युत्पन्न मात्रक। तो व्युत्पन्न मात्रक बन गया ये। क्यों? देखिए हमने वहां पर देखिए मीटर भी देखा था और ये सेकंड भी देखा था कि लंबाई के लिए मीटर देख लिया है ना, टेम्परेचर के वो दूर जो मतलब टाइम है, समय है, उसके लिए हमने सेकंड देख लिया था। अब इन दोनों की सहायता से मात्रक ये जो बन गया अपना मीटर प्रति सेकेंड, ये कैसा बन गया, व्युत्पन्न मात्रक बन गया। तो व्युत्पन्न मात्रक वही मात्रक जिन्हें मूल मात्रकों की सहायता से पैदा किया जाता है या बनाया जाता है। वेग क्या है? वेग, वेलोसिटी, किसी वस्तु के विस्थापन की दर को या एक निश्चित दिशा में प्रति सेकेंड वस्तु द्वारा तय की गई दूरी को वेग कहते हैं। अब देखिए निश्चित दिशा अगर आ रही है तो इसका मतलब क्या है, ये है सदिश। तो वेग क्या है, सदिश है, और इसका भी मात्रक देखिए क्या है, मीटर प्रति सेकेंड है। हमने यहाँ पर देखा कि देखिए वेग देखा और यहाँ पर हमने चाल देखा, तो चाल कैसी थी, अदिश थी, लेकिन वेग वहीं पर क्या है, सदिश है। और वेग का मतलब, वेग बराबर क्या होता है, विस्थापन बटे समय होता है। विस्थापन भी देखिए क्या था, सदिश था। तो इस प्रकार से जो वेग होगा वो मीटर प्रति सेकंड इसका मात्रक होगा, जो कि डेराइव्ड यूनिट है, यानी कि व्युत्पन्न मात्रक है। त्वरण, अब त्वरण देखिए वैसे सूत्र के हिसाब से क्या होता है, वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। तो वेग परिवर्तन बटे मतलब उसकी दर क्या है, वेग के परिवर्तन की दर क्या है, उसे हम त्वरण कहेंगे। और ये सदिश राशि है, इसका जो मात्रक है वो मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होता है। यदि समय के साथ वस्तु का वेग घटता है तो उसे ऋणात्मक त्वरण या फिर मंदन रिटार्डेशन कहते हैं, और यदि बढ़ रहा है तो वो धनात्मक त्वरण होता है। प्रक्षेप गति, जब कोई पिंड ऐसे नियत त्वरण के अंतर्गत गति करता है जिसकी दिशा पिंड के वेग की दिशा से भिन्न होती है, तो पिंड के वेग का परिमाण एवं दिशा दोनों समय के साथ बदलते रहते हैं। इसके कारण पिंड एक समतल में वक्र पथ पर गति करता है। इस गति को प्रक्षेप गति कहते हैं और वक्र पथ को क्या कहते हैं, प्रक्षेप पथ कहते हैं। एक्चुअली क्या होता है कि जैसे मान लीजिए एक कोई ये आपके पास पिंड है, ठीक है, आपने इसको सीधे ना फेंक कर थोड़ा इस दिशा में फेंका, तो जैसे ही आप इस दिशा में फेंकेंगे तो वो इस प्रकार की गति बनाएगा, और यही जो गति है ये क्या कहलाएगी, प्रक्षेप गति कहलाएगी, और ये जो इसका मार्ग है ये प्रक्षेप पथ कहलाएगा। एक्चुअली ये जो पथ होता है ये परवलयाकार होता है, और ये परवलयाकार जो पथ है ये हमें बताएगा कि देखिए ये इसकी डिस्टेंस हो गई, और ये यहाँ से इसको सीधे ना फेंक के मतलब थोड़ा सा कोण पर फेंका गया था। वही यहाँ पर देखिए जैसे अगर एग्जाम्पल में देखें तो धनुष से छूटा हुआ बाण, हवाई जहाज से गिराया गया बम और तोप से छूटा गोला, ये सब जो हैं ये परवलयाकार स्थिति में प्रक्षेप पथ के उदाहरण माने जाते हैं।
यहाँ पर दिया गया है कि देखिए ये सब इनका जो इनका सब मार्ग होता है वो कैसा परवलयाकार होता है। ये सभी प्रक्षेप गति के क्या हैं, उदाहरण हैं। प्रक्षेप गति एक द्विविमीय गति है। द्विविमीय मतलब इसमें थ्री डायमेंशन नहीं होता, अर्थात एक समतल में गति होती है। किसमें? एक समतल में गति होती है। प्रक्षेप को अधिकतम दूरी तक फेंकने के लिए उसे क्षैतिज दिशा से 45 अंश के कोण में फेंका जाता है। अब देखिए, जैसे मान लीजिए आपके पास कोई पिंड है, आप उसको सबसे ज़्यादा अगर दूरी तक फेंकना चाह रहे हैं तो आपका यहाँ से जो कोण होना चाहिए फेंकने का वो ये 45 डिग्री होना चाहिए। कितना? 45। इसीलिए जब भी लंबी कूद का कोई खिलाड़ी अगर मान लीजिए जंप करता है तो वो किसमें, किस कोण पे जंप करेगा? वो फ्रेंड्स जंप करता है 45 अंश पे। जब वो 45 अंश पे जंप करेगा तभी वो सबसे ज़्यादा दूरी क्या करेगा, तय करेगा। तो ये अगर किसी भी पिंड को सबसे ज़्यादा दूरी तक फेंकना फेंकना है तो वहाँ पर 45 अंश का कोण हमें चाहिए। और यदि उसको सबसे ज़्यादा ऊंचाई प्राप्त करनी है तो डेफिनेटली उसको 90 डिग्री के अंश पर हम क्या करेंगे, प्रक्षेपित करेंगे, फेंकेंगे। ये यहाँ पर हालांकि इसको इंडिकेट भी देखिए किया गया है, तो इस प्रकार से ये करेंगे। प्रक्षेप कोण थीटा एवं 90 माइनस थीटा दोनों के लिए क्षैतिज परास समान होता है। प्रक्षेप पथ के उच्चतम बिंदु पर वेग एवं त्वरण के बीच 90 अंश का कोण बनता है। ठीक है, यही जो हमने अभी देखा। अगला टॉपिक है वृत्तीय गति, सर्कुलर मोशन। वृत्तीय गति क्या है? जब कोई वस्तु किसी वृत्ताकार मार्ग पर गति करती है तो उसकी गति को वृत्तीय गति कहते हैं। यदि वह एक समान चाल से गति करता है तो उसकी गति को एक समान गति या एक समान वृत्तीय गति कहते हैं। वृत्तीय गति एक त्वरित गति होती है क्योंकि वेग की दिशा प्रत्येक बिंदु पर बदलती रहती है। अब डोरी से बंधे हुए एक पत्थर को तेजी से यदि घुमाया जाता है और घुमाने के समय यदि डोरी टूट जाती है तो वो जो पत्थर है वो किस प्रकार से भगेगा, स्पर्श रेखा के हिसाब से वो भगता है। जैसे देखिए, मान लीजिए कि आ एक, आपके पास एक डोरी थी, यहाँ पर आपने एक पत्थर बांधा और इसको घुमाया। अब यदि मान लीजिए किसी जगह डोरी अगर यहाँ पे मान लीजिए डोरी टूट गई जब तक यहाँ था तो ये इसकी स्पर्श रेखा से इधर बाहर की ओर भग जाएगा। वही बात यहाँ पर कहा जा रहा है। कोणीय वेग क्या होता है? देखिए, वृत्ताकार मार्ग पर गतिशील कण को वृत्त की, वृत्त के केंद्र से मिलाने वाली रेखा एक सेकंड में जितने कोण से घूम जाती है उसे उस कण का कोणीय वेग कहते हैं। एक्चुअली क्या है कि जैसे मान लीजिए एक ये वृत्ताकार मार्ग है, अब यहाँ से मान लीजिए ये कोई कण था, और एक सेकंड में वो यहाँ से यहाँ आ जाता है, तो ये जो कोण बनेगा केंद्र पे, ये इसे क्या कहेंगे, कोणीय, आ, मतलब ये कोण बनेगा और इसी के साथ ये जो वेग की जो नाप होगी इसे हम कोणीय वेग कहेंगे। और ये जो है इसे कोणीय वेग को हम ओमेगा से व्यक्त करते हैं। ओमेगा बराबर होता है थीटा अपान टी। अब यदि जो यहाँ पर कण है यदि एक सेकंड में एन चक्कर लगाता है तो ओमेगा बराबर क्या हो जाएगा, टू पाई एन। अब क्योंकि देखिए एक चक्कर लगाने में, जब एक चक्कर ये लगा लेगा पूरा, तो एक चक्कर लगाने में ये 360 अंश घूम जाएगा पूरा कोण, चूंकि एक रेडियन मतलब घूम जाएगा पूरा 360 अंश घूम जाएगा, तो इससे पूरा एक चक्कर हो जाएगा। अब यदि वृत्ताकार मार्ग की त्रिज्या आर है और कण एक सेकंड में एन चक्कर लगाता है तो उसके द्वारा एक सेकंड में चली गई दूरी बराबर क्या होगी, वृत्त की परिधि गुणे एन। मतलब इसका मतलब ये है कि जैसे वृत्त की परिधि क्या होती है, टू पाई आर होती है, ठीक है। अगर मान लीजिए ये ए, ये एक परिधि हो गई, अगर कोई कण इस परिधि में मान लीजिए कि दो बार घूमा तो ये गुणे दो हो जाएगा, अगर यही एन बार घूम जाएगा तो एन हो जाएगा। तो वही है कि अगर कोई कण चक्कर लगाता है इस प्रकार से कि एन बार चक्कर अगर लगा गया तो उसकी जो दूरी होगी वो क्या हो जाएगी, टू पाई आर एन हो जाएगी, और इसे ही रेखीय चाल के नाम से जाना जाएगा, अर्थात v बराबर टू पाई आर एन. और यहाँ पर फिर v बराबर two pi n into r कर देंगे तो हमने वहाँ पर ओमेगा के मान के हिसाब से देखा था कि टू पाई एन क्या होता है, ओमेगा होता है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ओमेगा इंटू आर हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पर हमने देखा कि ओमेगा बराबर टू पाई एन होता है, अर्थात रेखीय चाल बराबर कोणीय चाल गुणे त्रिज्या। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। देखिए ये चीज़ थोड़ी सी टफ ज़रूर हो सकता है लगे, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा कंटेंट होता है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इसको मतलब एक बार नहीं तो ज़्यादा बार इसको सुन सकते हैं, लेकिन इसको कब कैसे सुनना है? देखिए आप अगर कोई काम कर रहे हैं साधारण सा, आप लगाएं, इसको सुनते रहें, ये धीरे धीरे कंटेंट जो है आपके दिमाग में बैठता जाएगा, और अगर आपके दिमाग में ये कंटेंट बैठ गया तो सीधे सीधे एग्जाम में आप इसका उपयोग कर पाएंगे। वन डे एग्जाम्स कोई सा हो, रेलवे का कोई एग्जाम हो, आप सिर्फ लूसेंट अच्छे से अगर पढ़ते हैं तो आप जीएस में बहुत ही अच्छा स्कोर करेंगे, ये एकदम बिल्कुल से सही है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.